Hi guys, आज इस वीडियो में हम लोग C में looping से related and break and continue statement से related कुछ interview questions को देखने के So, इन interview questions को solve करने के लिए आपको basic looping and break and continue statement के बारे में पता होना जरूरी है अगर आप लोगोंने break and continue से related वीडियो नहीं देखा है या loop से related वीडियो नहीं देखा है तो मैं request करूँगा आप पहले looping and break and continue से related वीडियो देखें तो आपको ये questions ज्यादा असानी से समझता है एक और चीज मैं आपसे request करूँगा जब मैं आपके सामने question रख रहा हूँ आप लीज वीडियो को post करें आपको जो output लगता है वो आप guess करें and उसे comment में post करें फिर final आप वीडियो को आगे play करके match कीजिए कि जो आपने output सोचा था क्या वही output आ रहा है मैं question की explanation आपको पहले दूँगा then हम उसे हमारे id में भी execute करके देखेंगे कि जो explanation मैंने दी है उसी के according हमरा output आ रहा है या नहीं आ रहा है So let's start guys हमारा first question जो है उसमें पुछा है what will be the output of the following code so is code come carefully observe करते है integer i equal to 1 हमने variable declare क्या है perfectly legal है no problem i less than equal to 10 यह condition भी ठीक है i equals to equal 5 यहाँ पर हमने check क्या सही लिखा है इसमें हमने लगा है break okay guys so problem is that यहाँ पर क्या है अपनी error है क्यों है error break is in sight if error यह है कि यहाँ पर break जो लगाया है हमने if में लगाया है बट आप कहेंगे sir break if में लगा सकते है बिल्कुल लगा सकते है but if जो है वो surrounded होना चाहिए या तो switch case के या फिर loop के तो यहाँ पर जो हम use कर रहे हैं if if is not inside the loop यह जो if है वो loop के अंदर नहीं है बहुत सारे लोग यहाँ पर output यह predict कर रहे होंगे कि इसका output आएगा एक से चार कट की counting लेकिन ऐसा नहीं है क्योंकि हमने if के अंदर if लगाया है और उसमें हमने break लगाया है अगर यह if किसी loop के अंदर होता तो और definitely i command 5 उने पर वो loop break हो जाता बट यह loop के अंदर नहीं है direct if के अंदर if है so यह जो है हमारी error होगी और error क्यों होगी क्योंकि जो हम break लगा रहे है वो direct if में लगा रहे है और यह if किसी loop का इससा नहीं है इसलिए यह error है आईए इस code को हम लो आईडी पे भी मैं आपको दिखा देता हूं यहाँ पर हमें पूरा format बनाना पड़ेगा और आप इसी बात है डाइरेक वोड रन कराएंगे तो रन नहीं होगा वोड़ स्निपट था और का हिस्सा मतलब तो यह प्रोग्राम हमारा रेडी स्यों कर दिया हमने इस से नहीं से कंपाइल करता हूं एक्जिक्यूट में जाके आप कंपाईल यह आप नहीं दबा सकते हैं तो यह प्रेक श्रत्रमाइब नुट नुट रू लूप श्विच यह एर्रमेश और मेसज्ब शिवर्युट दाल देता हूं यह अंपर इस इस अर्र मेस्ज़ टेक श्रेटम नॉट विदिन लूपर स्विच वर्ट इट इस आये हमारे नेक्स विस्टिन प्याते है विद mbla mnay i variable बनाया है आई की बनाया है का इस अर्ड रहा है इसका देकिया घ्रटम अप्रेक्ट कराया आई कि वेड़्ियों को तो गैस यह रोबनाया है एक छुट करेंगा का रही गास तो गाइस आईए देखते हैं इसका solution क्या है तो first of all इस चीज को हमें यहाँ पर समझना जरूरी है कि i++ less than equal to 3 किस तरह से एवल्ग होगा यह एक जो statement है इसमें दो statement छुपे वे हैं पहला जो इसमें step होएगा that is यहाँ पर check होएगा कि i जो है को less than equal to 3 है क्या and second जो इसमें step होगा that is i बराबर i plus 1 fine and उसके बाद में if i less than equal to 3 then loop body will be executed okay guys देख यह पहला काम होएगा condition check होएगी then i common increase होएगा immediately उसके बाद में अगर condition true है i less than equal to 3 है तो loop के अंदर आएगा और value को print करा देगा अगे लेकिन repeat कर रहा हूँ यह condition पहले test हो रही है इसका result true या false या नि 1 या 0 आ जाएगा अगर result 1 था तो increase होने के बाद value print हो जाएगी और अगर result is condition का 0 था तो increase होने के बाद value print नहीं होगी इसका output हम देखते हैं इसको मैं explain करता हूँ आपके लिए यह हमारे पास code है now हम देखते हैं यहाँ पर एक हमारे पास variable है i आई का मान जो है हमारे पास वो कितना है अभी one first time okay now condition वाली जगह पर आया यहाँ पर condition की जगह पर initially value कितनी रखेगा i की one right और अंदर आने से पहले i की value बढ़ागी कितनी करेगा यह तो condition वाली जगह पर value one रखी one less than equal to three true है अंदर आने से पहले i की value को increase कर लिया यानि i का मान कितना हो गया हमारे पास अंदर आने पर two यह print कितना करेगा अब two okay guys two print होने के बाद output में हमारे पास क्या आगए two फिर विया i plus plus less than equal to three तो यहाँ पर i की value condition पर कितनी रखेगा यह three पहले कितनी रखी ती इसने one अब कितनी रखेगा यह value two two less than equal to three condition true है अंदर आने से पहले यह i का मान कितना करेगा बढ़ा करके अब तीन करेगा तो output में जो value आएगी वो कितनी हो जाएगे हमारे पास two के बाद में print हो गया है three फिर उसके बाद में यहाँ पर i का मान कितना रखेगा यह three condition then i increase हो रहा है तो i का मान बढ़के कितना हो गया चार condition में value कितनी रखे है इसने तीन तीन पर condition true है value बढ़ेगी अंदर आकर कि मान कितना print कर देगा यह four fine फिर इसने condition में value रखे कितनी four four पर condition false है i का मान एक से increase होएगा i का मान कितना हो जाएगा पांच लेकिन चू की condition false थी तो यह लूप के अंदर नहीं जाएगा मतलब पांच जो है वो print नहीं होगा आउट्पूट जो है के वहल इतना ही होगा हमारा two three and four के वहल यह आउट्पूट है हमारा ओके find guys hope so easily समझ में आओगा आए इसे भी execute करके देखने हम लोग नाव इस code को मैं copy paste करता हूँ इसे हम एक्जेक्यूट करते हैं आउट्पूट मैंने आपको क्या बता है था two three and four so this is the output two three and four so guys is question को मैं थोड़ा से आउट्पूट करता हूँ suppose that की लूप खतम होने के बात भी हमने आई का मान प्रेंट कराया इस जगह पर यहां पे भी हम आउट्पूट पर आई का मान प्रेंट करा रहे हैं तो यहां पे वल्लू क्या प्रेंट होईगी guys guess कीजिए आप लोग यहां पे भी वल्लू मैंने प्रेंट कराई आईगी guess कीजिए क्या होईगी four होगी five होगी दोनों में से कोई एक guess कीजिए comment कीजिएगा नौ मैं explain करता हूँ देखिए मैंने आपको बताया था जब यह लूप हमारा खतम हुआ आई की वेल्यू कित्ती हो चुकि है पांच पांच पे लूप खतम हुआ था क्योंकि चार पे condition true थी चार पे condition false ही थी then increment run हुआ था तो चार से वेल्यू बढ़के पांच लेकिन condition false थी इसलिए लूप के अंदर वाला हिस्सा प्रिंट नहीं हुआ अपना तो output में two three four है अब लूप से जब आ जा रहा है तो आई कमाल पांच है तो यह जो बाहर वाला लूप है इसको मैंने लिख दिया है आप एक्सलेशन आउट साइड ओके यह वल्यू आई की कितने प्रिंट करेंगा फाइफ यह देखे गाई तो त्री फॉर लूप से प्रिंट वा फाइफ पे condition पे पाल सुई थी थी तन यह लूप से बारा की क्या प्रिंट कर रहा है अ इंक्रीज हुआ था एक बारा तो फाइफ हो गया था पाल आई नेक्स विश्चिन अम लोग दिखते है नेक्स नमरा क्विश्चिन है वाट विल बीद आउट्पट आप फॉलविंगोड लेट्स चिक आई एक्वल दूबन करेक्ट आई लिजन इकूल दूटन करेक्ट त फिर आई इकोल टूट इकल 5 है के नहीं है अगर आई का मान 5 होता तो चन्टिनीव रन होता तो सीधा कहा चला जाएगा आई प्लस प्रस प्रस पर राइट आई का मान बढ़के कितना हो जाएगा 2 च्राइब, धनी अगरीजन होता प्रस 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 पर नियो र्लोट कर सक्वाया होता है यह बोट्स में 1, 2, 3 and 4 आ चुका है, right, फिर चेक वा आई बराबर 5 है क्या, नहीं है, then I plus plus I कमान 5, अप इस कंडिशन पर गया, I less than equal to 10 true है, लूप के अंदर रहा, printf run होगा, मान कितना print होगा है, 5, right, अब चेक वा, I बराबर 5 है क्या, है, तो continue run होगा, जैसी I कमान 5 होगा, continue run होगा, continue run होने का मतलब क्या है यहाँ पर, देखे, जैसे continue run होगा, control जो है, वो transfer हो करके कहां चला जाएगा, सीधा condition पर, यानिकि जब I कमान 5 है, continue run हो रहा है, तो यह जो मारा I plus plus है, यह इसके पो रहा है, यह continue के बाद में लिखावा है, अब जब value increase ही नहीं होगा, तो सीधा condition पर क्या, condition पर वापस value कितनी रखी इसने 5, I less than equal to 10, true of office अंदर आया, I कमान फिर से क्या प्रिंट कर देगा, 5, यहाँ पर क्या प्रिंट होगा, 5, फिर I पर आपर 5, continue करा, वापस condition पर चला गया, अब value increase ही नहीं होगा, तो 5, 5, 5, 5, चलता रहेगा, okay guys, बहुत सारे लोगों ने इसका output जो सोचा था, वो सोचा था, एक से लेके 10 तक गिंती आएगे, लेकिन 5, skip हो जाएगा, right, लेकिन ऐसा नहीं होगा, please, flow को आप गौर से देखे, now उस code, इस code को भी हम execute करके देख लेदे हैं, so guys, same code है, now I am doing, running it on, id, so this is the output, 1, 2, 3, 4, and 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, चलता रहेगा, fine guys, we have to close this video, so, ये, कुछ interview question थे, इस video के लिए, मैं फर्दर और वीडियोज अप्लोड करता रहूँ है, अगर आपको मेरे वीडियोज अच्छ लग रहे हैं, और आप रेगूलर अपडेट पाना चाहते हैं मेरे वीडियोज का, then please, subscribe my channel, thanks for watching this video guys,